वर्ष 2021 खत्म होने में अभी कुछ ही घंटे का समय बचा है। नए साल की दस्तक से पहले ही बात अगर दिग्रस शहर के पालिका प्रशासन और जनप्रतिनिधियों की बीते सालों के क्रियाकलापों की की जाए तो खुशी कम और मायूसी ज्यादा होती है। आइए देखते हैं दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की ये रिपोर्ट।
वर्ष 2021 देश और दुनिया भर के लिए उतार चढ़ाव से भरा वर्ष साबित हुआ। वैसे आमतौर पर साल का बदलना या नए साल का आगमन वार्षिक कैलेंडर में केवल आंकड़ों की अदला बदली तक ही सीमित नहीं होता, बल्कि समय और काल की आगे कुछ मानवीय सभ्यता और विकास से जुड़े विभिन्न बदलाव का भी कारक होती है। लेकिन बदलाव की उपरोक्त मान्यताओं में शायद दिग्रस शहर या यूँ कहे कि दिग्रस नगर पालिका एक अपवाद बनकर उभर रही है, क्योंकि यहाँ अब एक दिन बाद यानी 2 जनवरी को पार्षदों और नगर अध्यक्ष के कार्यकाल का समापन होने जा रहा है। ऐसे में पीछे मुड़कर शहर की सियासी खिड़की से झांकने पर शहर का विकास औंधे मुंह गिरा हुआ नजर आता है, क्योंकि जिन महान उद्देश्यों के लिए पार्षदों और जनप्रतिनिधियों ने चुनावी आश्वासन दिए थे, वो आश्वासन या वादे या तो डिब्बा बंद है या अधर में लटके हुए हैं या फिर उड़नछू हो गए हैं। शहर में प्राथमिक सुविधाओं की आज भी किल्लत है। नालियाँ, सड़कें, मोहल्लों की स्वच्छता, जलापूर्ति की समस्या जस की तस है। वैसे अरुणावती बांध में पर्याप्त जलस्तर होते हुए भी इस साल अच्छी खासी बारिश होते हुए भी शहर की जनता को आज भी चार से छह दिन बाद पेयजल मिल रहा है। कई सड़कों पर तो कई गलियों में गड्ढे पसरे हुए हैं। कई रास्तों की मरम्मत अब भी बाकी है। इसी तरह शहर में महापुरुषों और समाज सुधारकों के स्मारक का रखरखाव भी एक अहम मुद्दा बना हुआ है। बीते सालों में कुछ नगर सेवक नगर सेवक कम ठेकेदार की भूमिका ज्यादा निभाते हुए करीबी और संबंधियों को ठेके दिलाने और बिल निकालने की माथापच्ची करते हुए तो कहीं पर भ्रष्टाचार के आरोप प्रत्यारोप में वे व्यस्त नजर आए। मोहल्लों के विकास की हालत भी किसी से छुपी नहीं है। बारह भाई मोहल्ले में चौतरफा जमा होने वाले बारिश का पानी हो या फिर नदी किनारे फैले हुए कचरे का अंबार, ये सब स्थानीय पालिका प्रशासन और पार्षदों की अनदेखी की ओर इशारा करता है। इस बीच हर साल बारिश के आगमन पर शहर के मुख्य रास्तों सहित गली मोहल्लों की खस्ताहाल सड़कों की कलई खुद ब खुद खुलती रही है। आज भी कई रिहायशी इलाकों में कहीं पर नाली नहीं है तो कहीं नाली के ऊपर नाली बनाई जा रही है। भवानी माता मंदिर मार्ग पर पूर्व पीड़ितों की घरकुल योजना खंडर में तब्दील हो गई है। बीते पंद्रह सालों से नौ सौ बावन घरकुल में से अब भी करीब 500 घरकुल का कोई अता पता नहीं।
इसके साथ ही दिग्रस दारव्हा महामार्ग का काम कछुआ गति से जारी है। आम्ही दिग्रसकर संगठन के आंदोलन के बाद भी इस मार्ग को अपेक्षा अनुरूप गति नहीं मिल पाई है। वैसे भी दिग्रस दारव्हा महामार्ग पर आए दिनों होने वाले सड़क हादसों में अब तक 30 से ज्यादा लोग अपनी जान गंवा बैठे हैं। इसी तरह से बीते दिनों मोतीनगर, शिवापुर, देवनगर में नगर सेवकों ने घरकुल और लीज पट्टों के अधिग्रहण का मुद्दा उठाया था, जो कब पूरा होगा इसकी कोई समय सीमा किसी ने बताई नहीं है। हर कोई इस मुद्दे को लेकर कहीं ना कहीं अपनी राजनीति चमका रहा है, ऐसे आरोप भी उस वक्त किए गए। ऐसा नहीं है कि दिग्रस विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के शिवसेना विधायक संजय राठौड़ ने कोई विकास कार्य नहीं किया है। उन्होंने तो विकास कामों का कथित रूप से बीड़ा उठाते हुए जलापूर्ति पाइपलाइन, नाट्यगृह, व्यापारी संकुल, क्रीड़ा संकुल के लिए भरकस निधि उपलब्ध कराया है। उन्होंने वर्धा यवतमाल नांदेड़ रेलवे लाइन के काम को भी गति दिलाने के प्रयास किए हैं। उन्होंने योगा भवन बनवाए, अगरबत्ती लघु उद्योग भी साकार किया। इन सारे विकास कामों के बावजूद बरसों से प्रलंबित कामों का निपटारा करने में वे असफल रहे हैं। जानकारों की माने तो दिग्रस दारव्हा नेर विधानसभा के विधायक संजय राठौड़ और यवतमाल वाशिम लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र की सांसद भावना गवली के बीच अनबन और बिगड़े तालमेल से भी लोकसभा और विधानसभा क्षेत्र के विकास कार्यों में बाधा उत्पन्न हुई है। यह दोनों जनप्रतिनिधि अगर अपने अपने मनमुटाव वक्त रहते दूर कर लेते हैं तो दिग्रस दारव्हा विधानसभा क्षेत्र या फिर वाशिम यवतमाल लोकसभा क्षेत्र का भरकस विकास हो सकता है और यही विकास की अपेक्षा जनता अपने मन में लिए बैठी है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।
Studio.